हेलो एवरीवन स्वागत है आपका ब्यूटिफुल नेचर बाई मी इस चैनल में तो आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ जितने भी प्लांट लगे है किसमें फ्रूट लगे हुए है क्योंकि फ्लावर के प्लांट तो मैं आपके साथ बहुत बार शेर कर चुकी हूँ तो यह देखिये यह पॉमा घ्रणेट छोटा साय लेकिन काफी हेल्दी है एकदम हराबरा इसकी सॉल आप देख सकते है इसके साइड में कितना एकदम ब्लेक रंग का सॉल ने यह जो हम खाते है ना पत्ता मतलब पान मसाला, पान वगेरा खाते है न यह उसका है पेड प्ल गिर गया है अभी बारिश होगी तो और भी जादा हिल्दी हो जाएगा इसको लगाने का मुझे बहुत दिनों से इच्छा था आखिर कर हमने इसको लगाई लिया इसमें काफी ब्रांचेज भी निकल रही है अभी इसके साथ साथ चोटा सा चिकू का पेड है यह सब आंगन में लगा हुआ है यह भी काफी जादा हिल्दी इसमें भी जल्दी चिकू खाने को या देखने को मिलेंगे साइड में जो देख रहे है न वो मिर्ची का पेड था न वो उखाड के फेका हुआ है उसके साइड में जो अदि दीख रहा था नीचे के साइड में और यह रातरानी का वीडियो तो मैं आपके साथ share कर ही चुके हूं कि posición कि यह कितना बड़ा और कितना healthy है और इस अब फ्लावरिंग किस तरह के होती है इसका वीडियो मैंने अपने चानल पर अप्लोड किया हुआ है अगर आप टात्रानी का वीडियो देखना चाहते हैं तो जरूर देखिएगा चाहे तो इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी है ना बड़ा इसमें बड़िंग भी देखिए कितनी सारे हैं इसका लिंक में आई बटन में भी दे दूंगी और डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी चाहे तो आप वहां से देख सकते हैं इसका पूरा वीडियो यहां पर भी आपको सॉइल दिख रहा होगा किस तरह का सॉइल है और यह है अम्रूद का मतलब पेरू का चोटे चोटे हैं लेकिन इसमें फ्लावरिंग भी है और फूट भी लगे हुए है यह देखिए कितना चोटा है ना तीन तीन फीट का शायद हो सकता है अभी तक यह पॉट में है इसको रिपोर्ट नहीं किया हुआ है जमीन में नहीं लगा हुआ है आने वाले बारिश में में जरूर लगांगे इसको यह मिर्ची ग्रीन चीली देखिए कितना ज्यादा हेल्दी है अभी गर्मी के वज़े से काफी खराव हो गया तो तो पूरा निकार दिया है कुछ ज्यादा ही हरा था या फ्लावरिंग थी उसको रखा हुआ था यह देखिए इसमें लगी है मिर्ची तीखी वाली मिर्ची है यह है ना यह भी हल्दी एक दम सुन्दर लग रही है हरी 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 ऐसे कोई भी फ्रूट वेजिटेबल्स या कोई भी सीड हम सॉयल में डाल देते है तो यह लग जाती है आसानी से यह देखिए यहां पर लगे है अमरूत अमरूत तो वैसे तीन चार बार लगा लगके गए है मतलब इस प्लांट को लेकिन कैसा है ना गाओ में कोई किसी को बोलता नहीं तो कोई भी आता है तो फिर तोड़ के लेके जाते है अभी तक तो हमने भी इसका फ्रूट का टेस्ट कैसा है ना तो टेस्ट नहीं किया हुआ है हमको क्योंकि मिला ही ने कोई भी लेके जाता है ने छोटे छोटे है न बड़े भी नहीं होने देते थोड़ा सा बड़ा हो जाता है तो लेकर जाते हैं और यह है शो वाला प्लाइन्ट सबसे बढ़ी है और सबसे सुन्दर आज का वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताईएगा वीडियो को लाइक शेर जरूर किजिएगा अगर पहली बार यह चाइनल देख रहे हैं अगर आप नए हैं तो सबस्क्राइब भी जरूर कर दिजिए यह भी पॉट में लगा हुआ है इसकी कटिंग थोड़ी सी भी लगा सकते है कही पर भी लग जाता है आसानी से ग्रो कर जाता है और हेल्दी भी है सुन्दर भी है इसको इंडोर आउट्डोर कही भी लगा सकते है